तो गाइज Indian Bike Driving के अंदर फ्रैंकलिन ने ओपन कर लिया है एक टाइनी एनिमल फार्म, जिसके अंदर गाइज उसने तीन टाइनी भैंसों को पाला था। तो फ्रैंकलिन के पास ये तीन टाइनी भैंसे कहाँ से आए और फ्रैंकलिन ने ये टाइनी फार्म कैसे बनाया, जानेंगे आज की इस कमाल की वीडियो के अंदर। तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर देना। तो गाइज आज के दिन फ्रैंकलिन घर पे बैठकर बहुत ही ज्यादा बोर हो गया था, तो उसने सोचा चलो यार बीच पर थोड़ा सा घूम के आते हैं, क्योंकि यार समुद्र के पास की ठंडी हवा से थोड़ा सा सुकून मिलता है। तो चलते हैं फटाफट। तो यार आज तो बहुत ही ज्यादा सुहाना मौसम है यार, कितना प्यारा लग रहा है। एक सेकेंड, सामने यार मुझे कुछ दिख रहा है, ये क्या चीज है? अरे बाप रे गाइज, ये तो एक Tiny Buffalo है जो कि यार एक लकड़ी के टुकड़े पे तैर रही है और किसी भी वक्त डूब सकती है। लेकिन ये Tiny Buffalo आई कहाँ से? खैर छोड़ो गाइज, सबसे पहले उसको बचाते हैं। अभी तो यहीं पर थी ना यार, दिख ही नहीं रही। ओके वो रही सामने वहां पर। भाई कितनी ज्यादा छोटी है ये। गाइज ये देखो, इसकी हालत मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लग रही। किसी ने यार जानबूझ के इसको यहाँ पर छोड़ दिया है ताकि ये डूब के मर जाए, लेकिन यार इसको घर पे लेके चलना पड़ेगा, इसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब है। ओके गाइज, मैं इस बफेलो को घर पे तो लेके आ गया था, साथ में मैंने इसको रोटी दी थी, घर पे थोड़ी सी रोटी पड़ी थी वो खिलाई है। साथ में गाइज ये काफ़ी देर तक सो रही थी, तो अभी ये काफ़ी ज़्यादा ठीक लग रही है। तो यार मुझे समझ नहीं आ रहा है Tiny Buffalo आई कहाँ से। खैर गाइज इसके लिए खाना पानी का थोड़ा सा इंतजाम करना होगा, लेकिन कल करेंगे यार, अभी काफ़ी ज़्यादा रात हो चुकी है तो कल का वेट करना पड़ेगा मुझे। कल मैं जाऊँगा जुरासिक पार्क में। ओके गाइज गुड मॉर्निंग। एक सेकेंड मैं कुछ भूल गया। अरे यार कल मैं एक भैंस को लेकर आया था, चेक करते हैं जल्दी से। एक सेकेंड, मैं तो यहाँ पर एक भैंस को लेके आया था जिसकी जान मैंने बचाई थी, ये दूसरा कौन? अरे ये तो भैंसा भाई, ग्रीन कलर का जो दिख रहा है भाई, ये तो मेल बफेलो है। मतलब भैंस के पास भैंसा कहाँ से आ गया? पता नहीं गाइज ये क्या चल रहा है यहाँ पर। खैर गाइज दोनों के लिए मुझे खाने का इंतजाम तो करना पड़ेगा। और गाइज ये मैं इसलिए कर रहा हूँ because मेरे पास यार बहुत ही यूनिक चीज़ है जो कि यार पूरे इंडियन बाइक में किसी के पास नहीं है। तो इन बफेलो को खाना खिलाने के लिए सबसे पहले मुझे एक कुल्हाड़ी चाहिए, जिससे कि यार जुरासिक पार्क के अंदर मैं सूखे हुए पेड़ को काट के इनके लिए चारा बनाऊंगा ताकि ये इजीली खा पाए। लेकिन यार कुल्हाड़ी को लेने के लिए हमें विलेज एरिया में जो औजार की दुकान है वहां पे जाना पड़ेगा। यार मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है, क्या ये बंदा मेरे को उधार देगा ये कुल्हाड़ी? ओके गाइज अभी मैं विलेज एरिया में आ चुका हूँ और ये रही वो गाइज औजार की दुकान। पता नहीं गाइज यार ये उधार देगा या फिर नहीं, मेरे पास तो बिल्कुल भी पैसे नहीं है। एक बार ट्राई कर लेते हैं, नहीं देगा तो कुछ और जुगाड़ लगाएंगे। गाइज ये बिल्कुल भी नहीं मान रहा यार, मैंने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी बाद में पैसे दे दूंगा, लेकिन भाई ये बिल्कुल भी नहीं मान रहा। तो यार क्या करूँ मैं, समझ नहीं आ रहा। एक काम करता हूँ गाइज, आसपास जो एनपीसी है ना उनको है ना ठोक देता हूँ ऐसे ही और इनके पैसे चुरा लूँगा, जान से नहीं मारूंगा। बस यहाँ पर कोई मेल एनपीसी, ओके दिख गया, ये रहा, घर के पास टहल रहा है। इसकी ऐसे की तैसे करता हूँ अभी आराम से, बस मरना नहीं चाहिए। मरा तो नहीं भाई, इसके पैर ज़रूर टूट गए हैं मुझे ऐसा लग रहा है। जल्दी से चल के देखते हैं इसके पास में, यार इसके पास पैसे होंगे या फिर नहीं। भाई यार ये तो भिखारी है यार बिल्कुल ही, इसके पास तो पैसे है ही नहीं यार। दूसरा बंदा फाइंड करना पड़ेगा। एक सेकंड, सामने कोई जा रहा है ना, इसको ठोकते हैं। ये तो पैसे वाली पार्टी लग रही है मुझे।
मर गया क्या? मरा तो नहीं होगा भाई, धीरे से ठोका है बिल्कुल, बेहोश ज़रूर हो गया होगा। पास में चलते हैं इसके इसके पास पैसे तो होने चाहिए। गाइज पैसे के साथ में गाइज मुझे काफ़ी सारे वेपन्स मिल गए यार, ये देखो ए के फोर्टी सेवन भी मिल गई। चलो भाई फ्री में दो दो काम हो गए, ये ए के फोर्टी सेवन भी काम आएगी बाद में। ओके गाइज अभी मैं स्टोर पे वापस आ चुका हूँ, मेरे पास तो पैसे आ चुके हैं, तो जल्दी से लेते हैं। चलो फाइनली गाइज इसने मुझे कुल्हाड़ी दे दी है। अब यहाँ पर जल्दी से चलते हैं जुरासिक पार्क में जो सबसे सूखा पेड़ होगा ना उसको हम काटेंगे और वहाँ से जितना भी चारा होगा हम सारा इकट्ठा करके घर पे लेके आएंगे। लेकिन यार उसके लिए मुझे एक सूखा पेड़ फाइंड करना पड़ेगा भाई, इतना बड़ा जुरासिक पार्क है, पता नहीं कहाँ पर फाइंड करूँगा। चलो गाइस जुरासिक पार्क तो आ चुका है। अब यहाँ पर मुझे एक सूखा पेड़ फाइंड करना है जो कि एक मुश्किल टास्क होने वाला है, because यहाँ पर डायनासोर तो भाई खुले घूमते रहते हैं। यार काफ़ी देर हो गई, कोई सूखा पेड़, एक सेकंड, यहाँ पर वेलोसिरैप्टर आ गया यार। आगे चल आगे चल भाई, स्लो मोशन फीचर यूज़ करके इसको मारना पड़ेगा। जल्दी उतर फ्रैंकलिन। और यहाँ से मैं लेता हूँ ए के फोर्टी सेवन और स्लो मोशन यार जल्दी एक्टिवेट हो जा भाई, क्या कर रहा है। ओके अब यहाँ पर जल्दी से एम करते हैं। अरे भाई बहुत स्लो हो रहा है भाई, क्या कर रहा है फ्रैंकलिन, वापस गन जल्दी से मारना भाई। ओके लगी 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 भाई, मर गया फाइनली यार। भाई बहुत जल्दी मर गया स्लो मोशन से यार, मस्त फीचर है। तो गाइस काफी ज्यादा फाइंड करने के बाद मुझे एक सूखे पत्ते वाला पेड़ मिल चुका है। अब जल्दी से कुल्हाड़ी निकालते हैं। तो गाइस यार इस पेड़ को काट के पूरा नंगा कर दिया है, सारे पत्ते निकाल दिए चारे के रूप में। अब यहाँ पर अपनी बफेलो इसको आराम से खाएगी। तो यार जल्दी से इसको गाड़ी में लोड करके घर चलते हैं। लगता है गाइस मैंने कुछ ज्यादा ही चारा इकट्ठा कर लिया है, पता नहीं यहाँ पर महीने भर का काम तो हो गया शायद अपनी बफेलो का। तो यार इतना सारा खाना देखकर दोनों खुश हो जाएंगे। ऑल राइट गाइस दोनों को भर पेट मैंने खाना डाल दिया। देखो भाई कितना सारा खाना लेकर आया हूँ मैं इनके लिए। भाई इनका तो साल भर का लग रहा है मुझे ये। ये देखो आराम से मजे से खा रहे हैं दोनों। लेकिन यार इस खाने को स्टोर करने के लिए मुझे एक छोटा सा स्टोर रूम चाहिए और साथ ही में एक फीडिंग पॉट भी चाहिए, यानी कि खाने वाला जो होता है ना कटोरा, वो भी चाहिए उसके साथ में। तो, तो लास्ट टाइम ये जो कबाड़ है ना मैंने एयरपोर्ट की बिल्डिंग के अंदर देखा था। तो गाइस ये एक लकड़ी का छोटा सा स्टोर रूम है और इसके अंदर काफी घास बिछी हुई है, आराम से रह सकती है बफेलो। यहाँ पर हम खाना स्टोर कर देंगे। इसके साथ में ये फीडिंग पॉट भी लगा हुआ है, तो यहाँ से आराम से अपनी बफेलो खाना खा सकती है, भरपेट उनके लिए रख सकता हूँ मैं इसमें खाना। तो एयरपोर्ट की बिल्डिंग तो आगे, इसके पिछली साइड में जाना हमें यहाँ पर। ठीक है ये रहा वो कबाड़ खाना, जल्दी से इसको ओपन करते हैं। I think यहाँ पर ये खुला होना चाहिए। अरे यार ये दरवाजा शायद लॉक लगा हुआ है। अरे यार मैंने सोचा था भाई आराम से खोल लेंगे। तो इसकी जो चाबी है वो है गाइस पुलिस स्टेशन में, और पुलिस स्टेशन की ड्रॉवर में छुपा के रखी है उन लोगों ने यार, पता नहीं ऐसा क्यों करा है, जबकि ये तो कबाड़ खाना कोई भी कबाड़ डाल सकता है यहाँ पे आके। और उसके अंदर सिर्फ एक छोटा सा ये स्टोर रूम था, उसको क्यों यार क-, बंद करके रखा है लॉक के अंदर, पता नहीं गाइस कुछ सीक्रेट भी हो सकता है। चल के देखते हैं। एक काम करते हैं गाइस, चुपके से पुलिस स्टेशन में चलते हैं और पीछे से उनके चाबी चुरा के लेके आ जाते हैं, इनको पता भी नहीं चलेगा। Let's go just इनके पीछे। ओके गाइस फाइनली चाबी तो मुझे मिल चुकी है। अब जल्दी से यार इनके पीठ पीछे से चुराते हैं चाबी और निकलते हैं यहाँ से। एक सेकंड, ये कैमरा मुझे तो नहीं देख रहा ना?
गाइस कैमरे ने देख लिया भाई, ये पुलिस वाले मेरे पीछे पड़ गए। अरे यार भाग फ्रैंकलिन ऊपर, गन निकालने का टाइम आ गया गाइस। ये तो डायरेक्ट बुलेट फायर कर रहे हैं मेरे ऊपर। अबे अबे तेरी ऐसी की तैसी, तू भी मर। अबे बच कैसे गया? Let's go. इसके अलावा गाइस वो जो गार्ड है ना बाहर खड़े रहते हैं, वो उनको खिड़की में से मारने की कोशिश करता हूँ। कहाँ पर देख, वो रहा वो रहा, यहाँ से मरेगा क्या ये? देख लेता हूँ एक बार, मर तो जाएगा जहाँ तक मुझे लगता है। ओके भाई थोड़ी सी बुलेट्स लगी। अरे बाहर आ बाहर आ, कोई तो बाहर आओ। ये मेरी शेडो दिख रही शायद नीचे। अरे भाई कहाँ पे जाके छुप गए यार? अरे आना कोई तो बाहर। यार मुझे ही नीचे जाना पड़ेगा, इनकी ऐसी की तैसी कर दूंगा भाई। मेरे को ऊपर देख के नीचे छुप गई ये। अभी तुम्हारी वाट लगाता हूँ गाइस। यार मेरे पीछे तीन स्टार। अरे अरे भाई मार रहे मेरे को, तेरी ऐसी की तैसी कर दूंगा मैं। वे यार निशाना सही नहीं लग रहा। ये तो मर गया, ये भी मरेगा, तू भी नहीं बचने वाला। Let's go. कितना बुरा मरा ये। तीन स्टार की पुलिस मेरे पीछे लग चुकी है। तो गाइस अब जल्दी से एयरपोर्ट के कबाड़ खाने पे चलते हैं, थोड़ी देर वहीं पर छुप जाऊंगा जब तक पुलिस नहीं हट जाती। ओके गाइस फाइनली ये कबाड़ खाना आ चुका है। यार अभी तक पुलिस नहीं हटी मेरे पीछे से। जल्दी से यार फ्रैंकलिन लॉक्ड ओपन कर। फाइनली गाइज यहाँ पर मैं अंदर तो आ चुका हूँ, थोड़ी देर यहीं पर छुप जाएंगे। लेकिन साथ में देखो गाइज मुझे वो स्टोर रूम भी मिल चुका है, तो अब थोड़ी देर यहाँ पर वेट करते हैं। ओके गाइज पुलिस तो हट चुकी है और यहाँ पर मैं स्टोर रूम को घर पे लेके आ चुका हूँ। और यहाँ पर देखो एक बफेलो आराम से खाना खा रही है और बाकी का जो खाना है गाइज मैंने इसके अंदर स्टोर कर दिया है। तो दूसरी बफेलो कहाँ पर है? ये तो मेल बफेलो, अरे फीमेल को क्या हुआ भाई साहब? इसकी तबीयत मुझे सही नहीं लग रही यार। मेल वाले बफेलो ने कुछ किया तो नहीं इसके साथ? खैर जो भी होगा अपन एक काम करते हैं, अपन इनके लिए ना सोने के लिए एक पूरा तबेला लेके आते हैं। मतलब कि ये देखो यहाँ पर पूरा ये जो फार्म है ना ये उठा के लेके आएंगे, जो कि सबसे टॉप वाली बिल्डिंग पर है। तो इसके लिए गाइज मुझे प्लेन लेके जाना पड़ेगा, जो कि मुझे मिलेगा एयरपोर्ट पे। ये रहा। अबे बाइक क्या कर रही है यार? तो जल्दी से यार प्लेन में बैठते हैं और प्लेन उड़ा के सीधा एक काम करेंगे, बिल्डिंग के ऊपर ही लैंड करेंगे। लेकिन ये काम बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है गाइज। सो लेट्स गो, जल्दी से उड़ान भरते हैं। ओके यहाँ से मुझे राइट जाना है भाई, राइट में। यार भाई बहुत स्पीड में जा रही, थोड़ी सी स्पीड स्लो कर ले। बिल्डिंग कहाँ पर है? सबसे बड़ी वाली बिल्डिंग शो नहीं हो रही अभी तक यार, रेंडर ही नहीं हुई यार। सामने आ जा, कहाँ पर है? ओके मिल गई। तो यहाँ पर मुझे लैंड करना है। मैंने कुछ ज़्यादा ही स्पीड स्लो तो नहीं कर दी भाई? स्पीड बढ़ा, थोड़ी सी बढ़ा ले बस। अरे अरे नीचे नहीं जा प्लीज़ प्लीज़, परफेक्ट लैंडिंग होनी चाहिए। Let's go. चलो भाई फाइनली यहाँ पर हमें ये अस्तबल मिल चुका है। अब यहाँ पर अपनी भैंसें आराम से सो सकती है, घूम सकती है, फिर सकती है, खा पी सब कुछ कर सकती है यहाँ पर। तो इसको लेके चलते हैं जल्दी से घर पे। तो यार उसके लिए मुझे डायरेक्ट यहाँ पर प्लेन वापस उड़ाना पड़ेगा, because यही एक रास्ता है घर पे जाने का। तो मैं प्लेन को डायरेक्ट लैंड कराऊंगा अपने घर पे। अबे थोड़ी सी घूम तो जा, कहाँ पे जाना है? सामने थोड़ी जाना है। थोड़ी सी राइट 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 राइट। अरे रे रे भाई यार ये क्या प्लेन है भाई, पूरी घूम गई, पागल है क्या भाई?
सामने लैंड कराना एकदम। बेचारी बफेलो के पास जाना होगा यार, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मेल बफेलो ने कुछ तो किया है भाई। अरे यार, कुछ ज़्यादा ही आगे जा रही थी तो मैंने एग्जिट बटन तो दबा दिया, लेकिन स्विमिंग पूल में प्लीज़ नहीं गिरा। भाई हेल्थ तो नहीं गई, लेकिन हड्डी पसली एक हो गई। स्विमिंग पूल में जंप मारते हैं। यहाँ पर, अरे भाई, यहाँ पर भी हड्डी टूट गई दो तीन। कोई बात नहीं गाइज़ चलो यहाँ पर मैंने अस्तबल का सेटअप कर दिया है और यहाँ पर फीमेल वाली जो रेस्ट कर रही है और यहाँ पर मेल बफेलो जो है खाया जा रहा है खाना कब से। और यहाँ पर ये अपना अस्तबल रेडी हो चुका है बिल्कुल। मुझे ऐसा लगा कि भाई दोनों बफेलो ब्रीडिंग कर चुके हैं। अब एक साल बीत चुका है, देखते क्या हुआ यहाँ ओ भाई, ये आपस में लड़ क्यों रहे यार? लगता है एंजॉय अरे बाप रे, यहाँ पर तो भैंसे का बच्चा भी हो गया। ये तो भाई ऐसी प्रैक्टिस कर रहे होंगे, लेकिन भाई साहब ये क्या चल रहा है यहाँ पे? भाई फ्रैंकलिन ने भाई इनको पाल पोस के काफ़ी ज़्यादा बड़ा कर दिया है और भैंसा भी, भैंसे का जो बच्चा है वो भी छः महीने का लग रहा है यार। यहाँ पर इसमें खाना पड़ा है। चलो भाई सब काम परफेक्ट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and love you all.